ओम शांति। इस पतित दुनिया के अंत समय महाभारत काल में शिव बाबा हम बच्चों को ज्ञान देकर इस पुरानी दुनिया से पार नई दुनिया में ले जाने के लिए आए हैं और उस दुनिया में यानी स्वर्ग में जाने के लिए हमें स्वर्गवासी बनाने के लिए ज्ञान और योग से संवार रहे हैं। आज 6 जुलाई 2021 के महावाक्य हम सभी ने सुने, उसकी विशेष बातों को हम रिवाइज करते हैं। बाप दादा को माताओं का संगठन कैसा चाहिए? ऐसा संगठन जो नष्टो मोहा हो, देही अभिमानी, पक्का निश्चय बुद्धि, किसी में मोह की रग ना हो। दुनिया में नारायण और श्री कृष्ण के लिए कौन सी मान्यताएं प्रचलित हैं? अंतकाल जो नारायण सिमरे, नारायण सिमरे ये अक्षर झूठे हैं। अंतकाल नारायण क्यों कहते हैं? कहते हैं कृष्ण ने ज्ञान दिया था तो भला कृष्ण को सिमरे ना, कृष्ण को याद करते हैं। नारायण का किसी को पता नहीं है। कृष्ण की जयंती मनाते हैं, भला नारायण की जयंती कहाँ? कृष्ण का जन्म मनाते हैं, नारायण का कहाँ? वर्ल्ड के किंग क्वीन लक्ष्मी नारायण का किसी को पता ही नहीं। पढ़ाई के विषय में बाबा ने क्या कहा है? पढ़ना और पढ़ाना है। बच्चों का काम है पढ़ना। जितना पढ़ेंगे उतना ऊंच पद पाएंगे। अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए पढ़ते हैं। बाबा हमको पढ़ा रहे हैं 21 जन्मों के लिए। हम बच्चों को अपने साथ क्या बातें करनी है? अभी हमारी आत्मा पवित्र बनती है। इन लक्ष्मी नारायण ने 84 जन्म लिए हैं। सारी सूर्यवंशी डायनेस्टी ने 84 जन्म लिए हैं। चंद्रवंशी के लिए 84 जन्म नहीं कहेंगे। हम पावन थे तो इन लक्ष्मी नारायण जैसे थे। राजा रानी प्रजा दास दासियां आदि सूर्यवंशी में आते हैं, वही 84 जन्म लेते हैं। हम बच्चों को कौन सी बातों का नशा रहना चाहिए? विनाश होना ही है। हमको पावन ज़रूर बनना है। बाप हमको स्वर्ग का मालिक बनाते हैं। हम रचयिता बाप और रचना के चक्र को जानते हैं। अभी हमको बाप से नई दुनिया सतयुग का वर्षा लेना है। आत्मा मुसाफिर के लिए बाबा ने क्या बातें कही? इस कर्म क्षेत्र पर हम सब मुसाफिर हैं। यहाँ मुसाफिर बन आए हैं पार्ट बजाने। हम आत्माएं परम धाम की रहने वाली हैं। हम शांति धाम के मुसाफिर 84 जन्मों का पार्ट बजाने यहाँ आते हैं। हम शांति धाम के रहने वाले हैं, फिर यहाँ आते हैं टॉकी वर्ल्ड में पार्ट बजाने।
कंबाइंड रूपधारियों को कौन-कौन सी अनुभूतियां होती हैं? बाप दादा साकार रूप में सर्व संबंधों से सामने होते हैं, बुद्धि से नहीं आंखों से देखते हैं। बाप दादा हाथ पकड़ते हैं। एक बाप दूसरा न कोई, यह पाठ पक्का करते हैं। बाप दादा आंखों से हट नहीं सकते, सदा सम्मुख की अनुभूति करते। हम बच्चों को किन बातों की धारणा करनी है? अपना कल्याण करना है, इस पुराने शरीर की संभाल करनी है, दूसरे किसी चिंतन में नहीं जाना है, पढ़ाई से 21 जन्मों की कमाई करनी है, ऐसा अभ्यास करना है जो अंतकाल में एक शिव बाबा ही याद रहे। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हम आज सारा ही दिन अटेंशन दें कि ये अंतिम पुराना शरीर है, लेकिन पुरुषार्थ इसी से करना है, तो इसकी संभाल भी हमें करनी है और अपना कल्याण करने के लिए पढ़ाई पर ज़रूर अटेंशन देना है। कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा हमें कि Aaj ki Murli से कौन सी बात आपको बहुत अच्छी लगी जिसे आप धारण करेंगे। ओम शांति।